दोस्तों किसको पता था कि एक UK से आया हुआ Indian आज Star Plus का इतना बड़ा actor बन जाएगा दोस्तों किसको पता था कि जो UK में एक lawyer बनना चाहता है वो इंडिया में आके आपके दिलों का जादुगर बन जाएगा तो दोस्तों मैं बात करने जा रहा हूँ विकरम सिंग चोहान की जिन्होंने आपके दिल पर राज कर रखा है यह जादू है जिनके सीरिल से तो दोस्तों आज हम विकरम सिंग चोहान की बायोगरफी जानेंगे तो अभी तक अगर आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लिस लड़ परटन को दबा के और विकरम सिंग के फैन है तो इस लाइक बटन को ठोकना बिलकुल भी ना वोले तो चलिए दोस्तों आज के हम बायोगरफी स्टार्ट करते हैं आई होप आपको ये बायोगरफी अच्छी लगेगी दोस्तों बिकरम सिंग चोहान का जनम उत्राखंड के सहर दहरा दून में 19 अगस्ट 1988 को हुआ बिकरम को एक्टिंग देखना ज़ादा पसंथा ना कि करना इसलिए वो 12 पास करने के बाद Master of Law कोर्स करने की ठानी और वो इसके लिए UK गए दोस्तों बिकरम सिंग चोहान 4 साल का कोर्स कर रहे थे UK में यानि कि आप London ए England मान सकते हैं तो फ्रेंड जब वो यहाँ पर 4 साल का कोर्स कर रहे थे तभी उनके एक एक्टरिस फ्रेंड ने उन्हें सजेस्ट किया कि आप प्लीज पार्ट टाइम एक्टिंग का भी कोर्स करे क्योंकि आप में वो बात है कि आप एक हीरो बन सकते हैं तो दोस्तों फिर क्या उनकी बात सुनके विक्रम यूके में पार्ट टाइम एक्टिंग का कोर्स करने लगे दोस्तों जैसे जैसे वो एक्टिंग का कोर्स करते गए उनका इंटरेस्ट इसमें और भी जादा बढ़ते गया इनका इंटरेस्ट इसमें इतना जादा बढ़ते गया कि वो इस कदर पागल हो गये ते एक्टिंग में और हीरो बनने की चक्कर में कि वो UK से मुंबई सिफ्ट हो गये 2002 के आसपास तो दोस्तों यहां तक तो विकरम सिंग चोहान की अरली लाइफ अच्छी चल रही थी बट अब उनका स्ट्रगल टाइम आया जहां पे उन्होंने बहुत सारे स्ट्रगल देखे क्योंकि मुंबई में जब वो आये तो यहां पे उन्हें कोई भी दो साल तक कोई भी काम नहीं मिला उन्होंने इतने सारे ओडिशन दिये और इनमें इनको इतनी बुरी तरीके से रिजेक्ट किया गया कि अगर इनके सामने अगर कोई और होता तो डेफिनेटली वो कभी भी एक्टिंग नहीं करता लेकिन दोस्तो विकरन सिंग चुहान ने कभी भी हार नहीं मानी उन्होंने सबसे पहले मुंबई में सर्वाइब करने के लिए एक अच्छी सी जॉब पकड़ी हाला कि उनको अफसोस था कि मैंने यूके से यहां आके एक बहुत बड़ी गलती कर दिया अपनी दोस्त की बात मान के मैंने सबसे बड़ी गलती कर दिया बट अब मुझे कुछ करना है तो दोस्तो बस यही दिमाग में लिये हुए उन्होंने एक जॉब पकड़ी और दोस्तो इसके बाद उन्होंने हर वीकेंड पे ओडिशन देना स्टार्ट किया दोस्तो वो कई ओडिशन देने के बाद उन्हें एक एड फिलिम आपर हुई और वो था उनकी लाइव का सबसे बेस्ट मूमेट जहां उन्होंने एक एड फिलिम करी जी हाँ दोस्तों जो कि 30 सेकंड का आप TV पर जरूर देखते हैं तो उन्होंने ऐसे कई आड्स के, सुरुवात में दो आड्स के बट उसके बाद भी बहुत सारे आड्स के ऐसे ही करते करते विक्रम सिंग चौहान मॉडलिंग में भी चले गए और उन्होंने कई मॉडलिंग की दोस्तों फिर धीरे धीरे करके वो सीरियल के भी आडिशन देने लगे उन्होंने इतना जादा सीरियल के आडिशन दे लिए वो भी बिना हार माने हुए कि उन्हें फाइनली एक शोव आपर हुआ जिसका नाम था कबूल है जो कि जी टीवी का बहुत ही पॉपुलर्स होता 2012 में दोस्तों फिर क्या विकरम सिंग चोहान बन गए इंडिया के राइजिंग स्टाल तो दोस्तों ये है विकरम सिंग चोहान की बायगरफी जिन्होंने कई आवार्ड जीते जिन्होंने कई लोग का दिल जीता और कई सीरेल्स किये और वो आगे भी करते रहेंगे दोस्तों विकरम सिंग चोहान से अभी पूझा जाता है कि आपने जो पहले किया क्या आप दुबारा इसे कर सकते हैं तो दोस्तों विक्राम सिक्चवान हस का जवाब देते हैं विवक्रल्ज भी नहीं क्योंकि उनको लगता है कि मैं ऐसा दुबारा कभी भी नहीं कर पाऊंगा क्योंकि यह बहुत जादा मुस्किल है मुझे भी नहीं पता यह कैसे हो गया विकराम सिंक्चवान का यह जवाब है आपको कैसी लगते हैं विकराम सिंक्चवान प्लीज निजे चाहिए इस कॉमेंट करें इस कॉमेंट बॉक्स में और दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिए साल प्रटन के दबाखे तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट बायग्राफी के साथ तो तब दे के लिए शबख है